तो आप ये बात खास तोर पर चाहते हैं कि अच्छुतों को सरकारी लौकरिया मिलें? जी, निश्चित रुप से क्यूं ऐसा चाहते हैं आप? कानून के अमल के मामले में हमारा अनभाव बहुत ही बुरा है अधिक तर मामलों में कानून कावपयोग पिछड़ी जाती के लोगों के विरुद हुआ है मैं मानता हूँ कि आप अच्छुतों की बहतरी के लिए हमेशा कोशिश में रहे हैं लेकिन क्या सवर्ण आपकी इस काम में मदद करते हैं? और उची जाती के सभी हिंदू नीची जाती के लोगों को गंदा काम करने पर मजबूर करते हैं वो सोचते हैं कि अच्छुत अगर ये काम करना छोड़ देंगे तो उनका जीवन स्तर सुधरने लगेगा और वो सवरुनों की हर स्तर पर बराबरी करेंगे हिंदुस्तान का संविधान अचूतों के साथ सही बरताव करे इसके लिए आपके मुताबिक क्या सही तरीका हो सकता है सबसे पहली बात तो मैं आपके सामने ये रखनी चाहूँगा हमारा ये दावा है कि पिछडी जाती वालों को हिंदु जाती से अलग रखकर अलप संख्यकों की तरह बरताव किया जाए दूसरी बात पिछडी जाती के अलप संख्यकों को दूसरे किसी भी अलप संख्यक जाती से अधिक राजनीतिक संद्रक्षण की आवश रखता है वो भी इस वज़े से क्योंकि अच्छूत हमेशा शिक्षा के खेत्र में पिछड़ा हुआ, आर्थिक दृष्टी से गरीब, सामाजिक रूप से गुलाम और यहां तक की राजनीतिक दृष्टी से कमजोर रहा है और किसी भी अनसंप्रदाई की तुलना में इसलिए हमारा दावा है, आरक्षर का और वो भी वयस्क मताधिकार के साथ और वयस्क मताधिकार ना हो तो? फिर हम सतंत्र चुनाओक शेत्र चाहेंगे, कुछ और ऐसे संरक्षर चाहेंगे जिसमें उनके लिए अच्छी सिक्षा हो और सरकारी नौकरियों में उनका प्रवेश मिस्चर सुलंकी, क्या आप का भी यही मानना है? हाँ, बिलकुल आपने अपनी जो यह योजना अभी हमारे सामने रखी, अगर उसे हिंदुस्तान के सम्विधान में शामिल कर लिया जाए, तो क्या उससे हमेशा के लिए वर्क संगर शुरू नहीं हो जाएगा? हो सकता है लेकिन ये बहु संख्यकों के रुख पर निर्भर करेगा सरसा आप एक दूर दर्शी राजनी दिग्ये हैं, और आप ऐसी मांगे हर्गिस नहीं करना चाहेंगे मेरा द्रण विश्वास है और मेरी ये इच्छा है कि कभी सारा हिंदुस्तान एक होगा और यकीन है कि वो समय आएगा जब इन सब बातों की कोई आवश्यक्ता नहीं होगी लेकिन वो निर्भर करेगा कि अल्फ संख्यकों के प्रती बहु संख्यकों का रुख कैसा अच्छतों के कुल कितने लोग है जो वकालत के पेशे में हो, मैं अकेला ही और कोई सवाल, जेंटलमन थैंक यू, डॉक्तर अमेटकर, मिस्टर सोलंकी थैंक यू, मिजरेट